शरीर में विटामिन ई की कमी से हो सकती हैं ये बीमारियाँ। हालाँकि लोग शरीर में विटामिन सी, डी और बी की कमी पर सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं, लेकिन कुछ और भी विटामिन है जो हमारे शरीर के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। इसमें विटामिन ई भी शामिल है, जिसकी ओर ज़्यादातर लोगों का ध्यान नहीं जाता है। विटामिन ई शरीर को हेल्दी रखने में मददगार विटामिन है। यह विटामिन नर्वस, मसल्स और इम्यून सिस्टम के कामों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं, जो शरीर को फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करते हैं। विटामिन ई की महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए, इस विटामिन की कमी वास्तव में शरीर को नुकसान पहुँचा सकती है। गंभीर विटामिन ई की कमी आमतौर पर दुर्लभ होती है, खासकर विकसित देशों में, लेकिन कुपोषण के परिणामस्वरूप हो सकती है। कुशल अवशोषण और परिवहन के लिए विटामिन ई को कुछ मात्रा में फैट की भी आवश्यकता होती है, इसलिए लो फैट वाली डाइट भी एक ट्रिगर हो सकती है। गैर आहार की कमी आमतौर पर स्वास्थ्य की स्थिति से जुड़ी होती है जो डाइजेशन और फैट के अवशोषण में बाधा डालती है। अगर आपका शरीर विटामिन ई से वंचित है तो यह कई स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकता है। आज हम आपको ऐसी ही कुछ समस्याओं के बारे में बताएँगे जो विटामिन ई की कमी के चलते देखने को मिलती है। इम्यूनिटी का कमज़ोर होना। इम्यून सिस्टम को कुशलतापूर्वक काम करने के लिए विटामिन ई की हेल्दी खुराक की आवश्यकता होती है। यह सभी कोशिकाओं के कोशिकीय झिल्लियों और शरीर के ऊतकों में मौजूद होते हैं। इसकी कमी से इम्यून सिस्टम कमज़ोर होने लगता है, जिससे बार बार संक्रमण और बीमारियाँ होती हैं। सर्दी और खांसी से लेकर सांस की अन्य बीमारियों और यूरिन इन्फेक्शन तक, इसकी कमी अलग अलग तरीकों से प्रकट हो सकती है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएँ। हालाँकि क्रोहन रोग वाले व्यक्तियों में विटामिन ई की मात्रा कम होती है, लेकिन विटामिन ई की कमी और क्रोहन रोग के बीच कोई सीधा संबंध नहीं है। क्रोहन के साथ लोगों में देखी जाने वाली फैट की खराबी से यह स्थिति सबसे अधिक जुड़ी हुई है। जब यह खराब फैट अवशोषण से जुड़ा होता है, तब गंभीर विटामिन ई की कमी से अक्सर दस्त, उल्टी, पेट में सूजन और भारी दुर्गंधयुक्त मल जैसी गैस्ट्रोइंटेस्टिनल समस्याएँ हो सकती हैं। आँखों की समस्या। विटामिन ई आँखों को फ्री रेडिकल्स से बचाता है, जो हेल्दी आँखों के ऊतकों को नुकसान पहुंचाते हैं। निरंतर फ्री रेडिकल डैमेज आपके उम्र से संबंधित धब्बेदार अध पतन और मोतियाबिंद के गठन के जोखिम को बढ़ा सकता है। ऐसा तब होता है जब आप विटामिन ई की कमी से पीड़ित होते हैं। इसकी कमी से आंख की मसल्स भी कमज़ोर हो सकती हैं। मसल्स की बर्बादी। मसल्स की बर्बादी गंभीर विटामिन ई की कमी का एक और असर है। अध्ययनों से पता चलता है कि विटामिन ई के बिना एक फटी हुई कोशिका झिल्ली ठीक नहीं हो सकती है।
चूँकि मसल्स की कोशिका झिल्ली सामान्य उपयोग से ही फट सकती है। मसल्स की कोशिकाएँ जिनकी लंबे समय तक मरम्मत नहीं की जाती है, वे मसल्स को बर्बाद कर सकती हैं। किसी भी प्रकार का शारीरिक आघात, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी या diabetes के कारण मसल्स में कमजोरी ऐसी स्थितियाँ हैं जो मसल्स की कोशिका को नुकसान पहुंचाती हैं। बुजुर्गों में देखे जाने वाले फ्रेटिलिटी सिंड्रोम में भी विटामिन-ई की कमी स्पष्ट होती है, जिससे वे कमजोर और पैरों में अस्थिरता आती है।
यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।